ये रहे आपके सब प्रश्ण पत्र वाइटनर का उप्योग करना मना है यदि किसी भी विद्यार्थी के पास हो तो कृपया मेरे पास जमा कर दें सभी को शुब काम नाए समय समाप्त मैम वाइटनर का इस्तिमाल करना क्यों मना है वाइटनर एक हानिकारक पदार्थ है इसको सूंगने से दिमाग और तंत्रे का तंत्र पर पुरा असर पड़ता है ये ड्रग लेने की लद को भी बढ़ावा देती है हमारी सरकार ने 18 साल से कम उम्र के बच्चों के द्वारा करेक्शन फ्लूइड वाइटनर आदी का उप्योग करने पर रोक लगा दी है अच्छा अब मैं समझा और अब मैं अपने दोस्तों को भी समझाऊंगा धन्यवाद मैं विजय हमारे स्कूल का जोनल फुटबॉल माच अगले महीने होगा तुम टीम के बहतरीन खिलाडी हो लेकिन अभ्यास करने नहीं आते हो इर्फान तुम्हें विजय के बारे में कोई जानकारी है वह इन दिनों तनाओं में दिखता है और उसका व्यवहार भी बदल गया है आप सही कह रहे हैं सर, मैं उससे बात करूँगा दुकान वाले से कहो कि वह अपनी दुकान यहां से हटा ले सरकार के आदेशानुसार 18 साल से कम आयू के व्यक्तियों को तंबाकू उत्पाद बेचना वर्जत है और शेक्षिक संस्थानों के 100 मीटर के दाएरे में भी तंबाकू उत्पाद बेचना वर्जत है विजय, तुम अकेले क्यों मैठे हो? क्या बात है? इर्फान, मुझे मदद की जरूरत है तुम्हें तो पता ही है कि मेरी पढ़ाई सही नहीं चल रही है और परीक्षा भी शुरू होने वाली है इस से मेरा तनाव बढ़ गया है हाल में मेरी दोस्ती मेरे पढ़ोस के कुछ बड़े लड़कों से हो गई है कुछ दिन पहले उन्होंने मुझे तनाव दूर करने के लिए सिगरेट और कुछ पाउडर जैसी चीज़ दी थी मैंने वो इस्तिमाल किया और अब उसकी लट लग गई है वो लड़के मुझे घर से पैसे चुराने और उन्हें देने के लिए कहते हैं ओहो विजय ये तो खतरनाग है मुझे लगता है हमें तुरंट तुम्हारे माता पिता से या टीचर से मदद लेनी चाहिए धन्यवाद इर्फान मैं अपने पीटी टीचर से बात करूँगा और रोजाना फुटबॉल का भ्यास करने की कोशिश करूँगा विजय उठ जाओ क्या किसी को पता है इसे क्या हुआ है इसने मुझे बताया कि इसके कुछ दोस्तों ने पाउडर जैसा कुछ मादक पदार्थ दिया था ओ नहीं ये तो गंभीर मामला है कृपया प्रिंसिपल को बताओ और हम इसे अस्पतान ले चलते हैं कृपया कोई इसके माता पिता को भी सूचित कर दो विजय अब खत्रे से बाहर है हमें इसमें नशा लेने के कुछ शुरुवाती लक्षन दिखें हैं और कुछ दिनों तक इसका इलाद चलेगा हमें विश्वास है वो ठीक हो जाएगा धन्यवार डॉक्टर आपने मेरे बेटे की जिंदिगी बचा ली मैं हमारे आसपास हो रही समाज विरोधी कतिविधियों की शिकायत स्थानिय पुलीस को दर्च कराऊंगा डॉक्टर यह बहुत दुर्भागी पूर्ण है मैं स्कूल के प्रिंसिपल से हमारे सीनियर विद्यार्थियों के लिए जागरूक्ता शिवर लगाने और परामर्ष कारिक्रम आयोजित करने का अनुरोध करूँगा ताकि हमारे स्कूल के बच्चे नशीले पदार्थों के चंगुल में नहीं भसे और इस प्रयास में उनके माता-पिता को भी शामिल होने का आगरह करूँगा हम इस कारिक्रम में बतौर वक्ता आपको आमंत्रित करेंगे ये बहुत अच्छी पहल है, मैं जरूरा हूंगी धन्यवार प्रियविद्यार्थियों, शराब, तंबाकू और नशा लेने की शिरुवात आमत्र पर किशोरा वस्था में होती है कुछ जिग्यासा वश लेते हैं, तो कुछ यार दोस्तों के जोर देने पर और कुछ अन्य चिंता या मन में हीन भावना घर कर जाने की वजह से इसका असर हमारी पढ़ाई पर स्कूल से लगाओ और अन्य गतिविधियों में भागीदारी पर पढ़ता है इसलिए आप सभी नशे को ना कहें और मादक पदार्थों से दूर रहें मदद के लिए अपने माता-पिता, टीचर या फर दोस्तों से बात करें और किसी विश्वसनी या व्यक्ती की मदद लें मैम, आप टीचर और माता-पिता से कुछ कहना चाहेंगी प्रिय शिक्षक और माता-पिता, कृप्या बच्चों से अपना पन बढ़ाएं और उनसे बात करें इससे बच्चों का आत्म सम्मान और आत्म विश्वास बना रहेगा कृप्या उन्हें सामाजिक कामकाज में भाग लेने के लिए प्रूत साहित करें आईए हम सब मिलकर स्कूल को तंबाह को मुक्त रखने का संकल्प लें धन्यवाद बच्चपन और के शूरा वस्था में बच्चों पर कई कारणों से नशीले पदार्थों के चंगुल में हसने का खत्रा रहता है जिसमें उन पर और आसपास के माहौल पर बहुत बुरा असर पड़ता है नशीले पदार्थों का बच्चों के मानसिक एवं शारीरिक स्वास्तिय और कुल मिलाकर उनकी खुशियों पर बहुत बुरा असर पड़ता है इसलिए उनके माता-पिता और शिक्षकों को चाहिए कि वे बच्चों को ग्यान और कोशल प्रदान करें जो उनके आत्म सम्मान को बनाई रखने में सहायक होगा और उनमें जिम्मेदार नागरिक बनने की क्षमता का विकास करें बिद्यारतियों को बुरी आदत में सास देने वालों से दूर रहना चाहिए और जरूरत पढ़ने पर अपने दोस्तों, शिक्षकों, माता-पिता और किसी अन्य विश्वस्निय व्यक्तियों की मदद लेनी चाहिए बच्चों, नशीले पदार्थों के खिलाफ इस जंग में आप अकेले नहीं हैं यह हम सब की जिम्मेदारी है कि नशीले पदार्थों की रोक थाम और इस समस्या का निदान करें